दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को SBI bank and Zomato limited के साथ में टोटल 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है नाइल लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 812 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थ्री रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है मान इंफ्रा कंस्ट्रक्शन लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 150 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.36 रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट भी सेम डे की रहने वाली है, यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है R M C switch gears limited. इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 645 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.20 रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है दौलत एल्गोटेक लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस सिक्सटी रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.15 रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटियथ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है अतल रियलटेक लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस सिर्फ सिक्सटी फाइव रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो आपका जो एक स्टॉक है वो टोटल में पांच स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स हो, आपका हर एक स्टॉक यहाँ पे पांच पांच स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है सैट इंडस्ट्रीज लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 95 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.15 रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है फिफ्टींथ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है प्रेमको ग्लोबल लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 411 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थ्री रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है पूजा एंटरटेनमेंट लिमिटेड। पूजा एंटरटेनमेंट का जो स्टॉक प्राइस है वो 240 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस करके रखा है सिक्स इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको छह स्टॉक्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक स्टॉक है वो सात स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा।
बोनस को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल कंपनी ने अनाउंस नहीं करी है, बट जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी काफी ज्यादा हाई चांसेस रहेंगे कि इस स्टॉक के अंदर में हमें एक शानदार रैली देखने को मिल जाए। तो जरूर से पूजा एंटरटेनमेंट को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है जोमैटो लिमिटेड। जोमैटो लिमिटेड का जो स्टॉक प्राइस है वो वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी थ्री रुपीज के ऊपर में चल रहा है एंड जोमैटो लिमिटेड की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली एमके ग्लोबल फाइनेंशियल करके काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड एमके ग्लोबल फाइनेंशियल्स ने जो है जोमैटो के स्टॉक के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है जोमैटो के स्टॉक को वो वन हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज का दिया है। तो लगभग वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी थ्री रुपीज से लेकर के वन हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे एमके ग्लोबल फाइनेंशियल्स एक्सपेक्ट करके चल रहा है जोमैटो लिमिटेड के स्टॉक के अंदर में। और जरूर से आपको जोमैटो लिमिटेड को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लेना चाहिए because back to back company ने अपने दो क्वार्टर्स के अंदर में प्रॉफिट रिपोर्ट किया है काफी लंबे समय के बाद में, मतलब काफी टाइम बाद या कह सकते हैं पहली बार कंपनी यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी में आई है। तो आने वाले टाइम में हो सकता है कंपनी के प्रॉफिट हमें और भी इंक्रीज होते हुए देखने को मिल जाए। वैसा होता है तो डेफिनेटली यहाँ पे ये ब्रोकरेज कॉल हमें कहीं ना कहीं एक सही साबित होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो जरूर से जोमैटो लिमिटेड को मिस मत कीजिएगा, अपने वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है State Bank of India Limited. State Bank of India का जो स्टॉक प्राइस है वो फाइव हंड्रेड एंड सेवेंटी थ्री रुपीज के ऊपर में चल रहा है एंड एसबीआई की तरफ से भी एक काफी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली शेयर खान करके काफी जाना माना फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, इवन स्टॉक मार्केट के ऊपर में काफी लंबे समय से काम कर रहा है एंड आप सभी शेयर खान को कहीं ना कहीं से तो जानते होंगे। एंड शेयर खान ने जो है एसबीआई बैंक के स्टॉक के ऊपर में बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है वो सेवन हंड्रेड एंड टेन रुपीस का दिया है। तो लगभग फाइव हंड्रेड एंड सेवेंटी थ्री रुपीस से लेकर के सेवन हंड्रेड एंड टेन रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे शेयर खान एक्सपेक्ट करके चल रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के स्टॉक के अंदर में। तो जरूर से आपको एसबीआई को भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। सब जानते हैं काफी दिग्गज कंपनी है, जिस दिन यहाँ पे रिटर्न्स बनाने की बात आई तो काफी हाई पोटेंशियल ये कंपनी रखती है। तो जरूर से एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। और इनके अलावा आपको जिस भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उनके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उन स्टॉक्स को उनकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। यही दस स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर।